हेलो नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class के अंतर्गत। और यहाँ पर हम आपको आपके कुछ सवालों पर यहाँ पर देने वाले सटीक आंसर, यानी डाउट नट क्लास है ये, जहाँ पर आपके छोटे मोटे जो डाउट है वो एक साथ क्लियर कर दें। अब आज की ये जो क्लास है ना वो लाना थोड़ा ज़रूरी समझा गया, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट का सेम डाउट बार बार आ रहा है। हम कमेंट किए, लेकिन अब मैंने सोचा कि स्टूडेंट का ये कि सर एक बार छोटा सा वीडियो बता दीजिए ताकि हमें पता रहे। तो बिल्कुल आपके लिए ये आपकी डिमांड पर ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट ने ये पूछा गया कि सर ये जो कंटिन्यूटी जो फॉर्म है, कंटिन्यूटी जो फॉर्म है वो किसके लिए है, पहली बात तो ये, ठीक है। तो ध्यान रखना कंटिन्यूटी फॉर्म किनके लिए है, जो रेगुलर स्टूडेंट है। क्या है, जो रेगुलर स्टूडेंट है। समझ लीजिएगा कि जो रेगुलर स्टूडेंट हैं उन्हें ही कंटिन्यूटी फॉर्म भरना है, यानी प्राइवेट स्टूडेंट, यानी जो प्राइवेट कर रहे हैं ना उन्हें कंटिन्यूटी फॉर्म नहीं भरना। अब क्यों भरना होता है, तो देखिए, अब आपने जैसे फर्स्ट ईयर क्लियर किया, first year second semester clear किया, अब आप 2nd year में आए, 2nd year यानी 3rd Semester में आए, तो आपको कंटिन्यूटी रहने के लिए यानी रेगुलर रहने के लिए आपको जो फॉर्म भरना होता है इसे कंटिन्यूटी फॉर्म कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए, अब यहाँ पर अगर कोई गवर्नमेंट कॉलेज का स्टूडेंट है जो रेगुलर है, फर्स्ट ईयर और 2nd year में भी रेगुलर रहना चाहता है, तो फिर उसे ई मित्र पर जाना होगा, ई मित्र पर जाना होगा, ठीक है। और वहां जाकर उसे 2nd year का, 2nd year का कंटिन्यूटी फॉर्म भरना होगा, ठीक है, जिसके लिए वो अपने टेंथ ट्वेल्थ आधार, पिछला रोल नंबर, ठीक है, एंड then बात कर जो आप नॉर्मली फीस होती है, फीस, बैंक डायरी वगैरह, ये चीजें आपको वहां लेके जाना होगा, एबीसी आईडी भी, क्लियर। अब अगर बात करते हैं कि कोई प्राइवेट कॉलेज का रेगुलर स्टूडेंट है, कौन सी कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज का, तो उसे कंटिन्यूटी फॉर्म कहाँ भरना होगा, उसे कंटिन्यू फॉर्म भरने के लिए खुद उसकी कॉलेज में जाना है, खुद उसकी कॉलेज में जाना है, ठीक है। तो कंटिन्यू फॉर्म समझ में आ गया, यानी आपको फर्स्ट ईयर में रेगुलर थे एंड 2nd year में भी रेगुलर रहना है, तब आपको कंटिन्यूटी फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। और किन के लिए है ये, गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज दोनों के रेगुलर स्टूडेंट के लिए है। अब गवर्नमेंट कॉलेज के स्टूडेंट को तो ई मित्र पर जाकर कंटिन्यू फॉर्म भरना है और प्राइवेट कॉलेज के रेगुलर स्टूडेंट को कॉलेज में जाके फॉर्म भरना है, क्लियर। अब इसके लिए डॉक्यूमेंट भी आपको बता दीजिए, ठीक है। एंड then इसके संबंध में और कोई आपको डाउट है तो बता दीजिएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर, देखिए दूसरा यहाँ पर डाउट आ रहा था कि सर रेगुलर से प्राइवेट, रेगुलर से प्राइवेट एंड प्राइवेट से रेगुलर होना है तो इसके लिए क्या फॉर्मलिटी है। तो पहले तो हम बात करें कि कोई स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में रेगुलर था, 2nd year में प्राइवेट होना चाहता है, तो उसे कंटिन्यूटी फॉर्म नहीं भरना है, उसे कंटिन्यूटी फॉर्म नहीं भरना है, ठीक है। उसे करना क्या, इसका एक डेडिकेटेड वीडियो भी अवेलेबल है, लेकिन शॉर्ट में यहाँ पर भी बता देता हूँ कि आपको उस कॉलेज से जहाँ रेगुलर थे वहाँ से टी टीसी वगैरह कटवा दीजिए, और फिर आपका अभी जो फॉर्म खुलेगा ना, अभी जो Exam form खुलेगा 2nd year का, 3rd Sem का Exam form, वहाँ पर आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा रेगुलर टू प्राइवेट फॉर्म के लिए, ठीक है। ये ध्यान रखना, बस इतना ऐसा ही करना है। लेकिन इसके लिए आपको टीसी सीसी जो है वो वहां उस कॉलेज से लाना है, ये ध्यान रखना जहां पढ़ रहे हैं, क्लियर। और प्राइवेट से रेगुलर होना है तो प्राइवेट से अगर रेगुलर होना है उसके लिए बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन यहाँ सुन लीजिएगा कि जो प्राइवेट से रेगुलर होना चाहता है तो उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज में तो रेगुलर होने का मौका मिलेगा नहीं, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में तो पहले से सीटें लिस्ट के अकॉर्डिंग फिक्स होती है। तो अगर कोई प्राइवेट से रेगुलर होना चाहता है 2nd year में, 3rd Sem में, तो वो प्राइवेट कॉलेज के अंतर्गत एडमिशन ले सकता है, क्योंकि वहाँ सीटें खाली होती है, तो वहाँ आप ले सकते हैं। उसके लिए करना क्या है, करना कुछ नहीं है, आपको जो लास्ट अभी जो 2nd Semester का रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट वो आपको वहाँ लेके जाना है। इसके अलावा अगर आपके पास टीसी है तो टीसी जमा करानी है, सीसी, सीसी जमा करवाना है, और जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं वो जमा करवाना है, फीस वगैरह, ठीक है। तो बस इतना अच्छा करना है। और, और जो Exam form जब खुलेगा तब वहां पर उसको सिलेक्ट, उसको फॉर्म भरना है ना, वहां पर उसको फॉर्म में भरना होगा, प्राइवेट टू रेगुलर वाला फॉर्म ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, क्लियर। तो ये हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर कि क्या College Change कर सकते हैं। College Change, तो हम कहते हैं यस, आप अपनी College Change कर सकते हैं। यस, आप गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट कॉलेज से अगर प्राइवेट कॉलेज में जाना चाहते हैं, प्राइवेट कॉलेज से गवर्नमेंट में जाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि सीटें नहीं मिलती है। अब यहाँ पर आप यूनिवर्सिटी भी चेंज करते हैं, उसका फॉर्मेलिटी आप देख लीजिएगा अलग अलग, लेकिन 100% सटीक होता है ये हम बता दिया। कॉलेज और यूनिवर्सिटी दोनों ही चेंज होती है, लेकिन ध्यान रखना जब तक आपका रिजल्ट पूरा ना आया हो, आपकी मार्कशीट आपके हाथों में ना हो, तब आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने जाओगे तो वहां थोड़ा अटका देंगे, या दूसरी कॉलेज भी आप चेंज करोगे तो एक दफा तो कर लेंगे, दूसरी बार जब वो कहेंगे या तो आपके अगर पहचान वाले हो गए तो आपको कर तो लेंगे, लेकिन फिर भी क्या होता है ना कि डॉक्यूमेंट पूरे होने चाहिए। डॉक्यूमेंट आपका वही होना चाहिए जो कि लास्ट ईयर आपने जो कंप्लीट किया उसकी मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, बाकी जो फॉर्मेलिटी तो आपको मिल जाएगी, लेकिन वो होना चाहिए। तो बिल्कुल आप College Change कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी कर सकते हैं। अब यहाँ पर जेएनवी चीजें जो कोटा जाने की बात करें ओपन, तो वो ओपन यूनिवर्सिटी है तो थोड़ा उसका डाउट है, तो देख लीजिएगा, क्लियर। चलो आगे बात करते हैं, एक और डाउट आया था कि सर अब हमारी जो subject है तो क्या हम subject Change कर सकते हैं?
तो प्यारे विद्यार्थियों, subject Change नहीं कर सकते। लेकिन एक थोड़ा बीच में एक नोटिफिकेशन आया था जेएनयू की ओर से तो कि भाई अगर किसी को करना ही है तो वो एक एप्लीकेशन लेटर लिखकर यूनिवर्सिटी जा सकता है और वहाँ पर शायद संभावना है। तो पहले एक बार कॉल करके पता कर लीजिएगा। मेरे अकॉर्डिंग तो शायद पॉसिबल नहीं है, क्योंकि शुरू शुरू में जैसे फॉर्म भरा उस समय कोई दिक्कत होती है तब वो चेंज होता है। लेकिन एक बार आपने फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर यानी फर्स्ट ईयर दे दिया, फिर subject Change नहीं होती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाउट थे जो आपके मैंने बता दिए। अब इसके अलावा आपके छोटे मोटे और भी डाउट होंगे, सर Exam form कब आएगा? अरे Exam form बहुत जल्द खुलेगा, बस ध्यान रखिए कि अभी तो प्रैक्टिकल एग्जाम चल रहे हैं, तो प्रैक्टिकल एग्जाम खत्म होते ही अक्टूबर एंड या जनवरी के आसपास Exam form खुलेगा और एग्जाम है वो वैसे ही जनवरी फरवरी के आसपास होगा। क्लियर? तो ये प्यारे विद्यार्थियों आपको मैंने अपडेट दी जिसका आपको इंतजार था। लेकिन ये जो ये जो इंपॉर्टेंट चीजें है ना, ये आप जैसे हजारों स्टूडेंट वेट कर रहे हैं, तो आपका एक अच्छा सा काम है कि इस वीडियो को, इस अपने छोटे से वीडियो को अपने किसी ग्रुप में अपने दोस्तों के पास साझा कीजिए, शायद वो वहां से आगे किसी जरूरतमंद व्यक्ति के पास, जरूरतमंद दोस्तों के पास जा सके। तो इतना जरूर आप जरूर कीजिएगा। बाकी आपके हर डाउट पर हम ध्यान देते हैं और आपको और भी कोई डाउट है तो कमेंट कर लीजिएगा। बाकी आपकी कोई ऐसा डाउट रहा तो हम उस पर आपका वीडियो भी लेके आ जाएंगे। तो बस आप इस वीडियो को आगे लाइक एंड शेयर कर लीजिएगा। मिलते हैं आप सबसे इंपॉर्टेंट अगली इंपॉर्टेंट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।